आज का टिप्स बहुत ही Useful है, जिसे मैं घर और किचन के कामों में यूज करती हूँ। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और फैमिली दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और हाँ, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ठंड के दिनों में हमें नए आलू ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। वैसे भी पुराने आलू खाने में अच्छे भी नहीं लगते, इसीलिए हम मार्केट से नए आलू ले आते हैं। लेकिन जब हम आलू को पीलर से छीलते हैं तो उसका छिलका इतना पतला होता है कि छिलका से ज़्यादा आलू ही निकल जाता है। तो यहाँ हम पीलर की जगह पे चम्मच का यूज कर सकते हैं, नहीं तो हम यहाँ स्टील का स्क्रबर का भी यूज कर सकते हैं। स्क्रबर से क्या होगा, आलू के पतले छिलके ही उतरेंगे और हमारा काम भी जल्दी हो जाएगा। और इस टिप्स के थ्रू हम आलू को वेस्ट होने से भी बचा सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, आलू का छिलका एकदम आसानी से हट गया है कुछ ही सेकंड में। इस तरीके से हम ढेर सारे आलू को मिनटों में छील सकते हैं। चलिए दूसरा टिप्स भी देख लेते हैं। तो दूसरा टिप्स है पत्ता गोभी को लेकर। जब हम इसका सब्जी बनाते हैं तो उसको स्क्वायर शेप में काट कर डाल देते हैं, जो कि चाकू से बहुत ही इजीली कट जाता है। लेकिन वही जब हम इसे नूडल्स या चाउमीन में डालना होता है तो इसे हम लंबे लंबे काटना पसंद करते हैं। तो उसके लिए हम एक तो कैंची का यूज कर सकते हैं, वही दूसरा हम ग्लास का भी यूज कर सकते हैं। लेकिन आप इस वीडियो में देख पा रहे होंगे कि कैंची या चाकू से ज़्यादा जल्दी ग्लास से पत्ता गोभी बहुत जल्दी कट जा रही है, एकदम लंबे लंबे पीस में और पतले पतले। पर हाँ, हम जो ग्लास को लेंगे उसका ऊपर वाला पोर्शन थोड़ा शार्प होना चाहिए। आपने देखा होगा जब भी हम दाल बनाते हैं कुकर का ढक्कन गंदा हो जाता है, मतलब दाल ऊपर की तरफ आके ढक्कन को गंदा कर देता है। ऐसा ना हो, उसके लिए आप दाल बनाते समय उसमें अगर तेल के कुछ बूंद डाल देंगे, नहीं तो आप दाल में एक चम्मच भी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, हमारा कुकर का ढक्कन कभी गंदा नहीं होगा। अब अगला Useful टिप्स है, आटा को गूंथने से पहले हम इसे चालते ज़रूर है, लेकिन चलनी इतना बारीक होती है कि टाइम थोड़ा ज़्यादा लेती है। तो आज मैं आ, आपको आटा को फटाफट चालने का तरीका बताऊंगी। आप जब भी आटा को चाले उसमें दो स्टील का चम्मच डाल दे, इससे क्या होगा, आटा जल्दी से चल जाएंगे। कुछ ही सेकंड में आप देख रहे होंगे वीडियो में कि कुछ ही सेकंड में हमारा आटा चल के रेडी हो गया। इस तरीके से आप चम्मच के जगह पे सिक्कों का भी यूज कर सकते हैं। हम पहले वीडियो में आपको बताए हैं, अगर आप मेरे वीडियो को नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पे जाकर एक बार जरूर देखें। अगला Useful टिप है कैप्सिकम यानी शिमला मिर्च को लेके। अक्सर जब हम इसे बीज से काटते हैं तो इसके सारे बीज किचन में इधर उधर फैल जाते हैं और हमारा किचन भी देखने में गंदा लगता है। तो आज मैं इसे कट करने का एकदम अलग तरीका बताऊंगी। हमको इसे बीच से ना काटकर अगर हम इसमें ऊपर से चाकू लगाकर नीचे की तरफ ले आएंगे तो हमारे शिमला मिर्च का बीज एक ही जगह पर रहेंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। इससे क्या होगा, हमारा शिमला मिर्च बड़े-बड़े पीस में कट कर निकल जाएंगे। उसके बाद इसे जो मर्जी साइज में कट करके हम यूज कर सकते हैं।
दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। कमेंट करके हमको ज़रूर बताइएगा कि इन सभी टिप्सों में से आपको कौन सा अच्छा लगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। साथ ही घंटी को ज़रूर बजाइएगा आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।